नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Ltd के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Ltd को लेकर एक बहुत बड़ी न्यूज अपडेट हुई है और ये न्यूज जानना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। यदि आप लोगों ने Yes Bank Ltd में अपने पैसे को निवेश किया है या निवेश करने की सोच रहे हैं, यस बैंक Dish TV यानी यस बैंक और Dish TV का जो मैटर है वो काफ़ी लंबा यहाँ पर चलने वाला है और अभी आपको थोड़ा सा और वेट करना पड़ सकता है कि इस पूरे प्रोसेस में। कई दिनों के बाद आप लोगों ने देखा कि मार्केट में आज थोड़ी सी हरियाली देखने को मिली और कई दिनों के गिरावट के बाद जो है आज मार्केट में थोड़ी सी जो है माहौल पॉजिटिव दिखा। लेकिन Yes Bank Ltd को लेकर जिन लोगों ने इसका शेयर्स खरीद के रखा है वो काफ़ी परेशान हैं और इस वजह से परेशान है कि मार्केट गिर रहा है, Yes Bank Ltd में कोई हलचल नहीं है, Yes Bank Ltd का सब कुछ ठीक है, लेकिन शेयर्स का भाव बढ़ेगा कब, ये सबसे बड़ी चिंता की विषय है। लेकिन दोस्तों मेरी तबीयत पिछले एक हफ्ते से ख़राब थी, मुझे काफ़ी सारा फीवर हो गया था, जिसके वजह से जो है मैं वीडियो अपडेट नहीं कर पा रहा था। आज जो है तबीयत ठीक हुई है तो मैं वीडियो यहाँ पर अपडेट करूँगा। जैसे ही कोई न्यूज आएगी Yes Bank Ltd या किसी अन्य शेयर से तो मैं उसका वीडियो बनाकर सबसे पहले आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। यहाँ पर Yes Bank Ltd और NCLT, Yes Bank Limited और Dish TV के बीच जो मैटर है उसकी सुनवाई नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल में जो है 22 दिसंबर को होने वाली है। यानी अगले महीने की 22 दिसंबर को NCLT में जो है इसकी हियरिंग होने वाली है Dish TV और Yes Bank Ltd की। तो यदि इसमें जो है कुछ बड़ा फैसला NCLT की तरफ से लिया जाता है यस बैंक के फेवर में तो एक बड़ा जंप आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि एक के बाद एक विवाद यहाँ पर पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। और ये मैटर है दोस्तों Yes Bank Ltd और Dish TV के बीच 1000 करोड़ रुपए के जो है फंड अप्रूवल की वजह से, क्योंकि Dish TV ने जो है अप्रूव किया था 1000 करोड़ रुपए का राइट इशू जारी किया था फरवरी में, जिसको लेकर यस बैंक भी, Yes Bank Ltd और Dish TV लिमिटेड के मैनेजमेंट के बीच काफ़ी ज़्यादा जो है तानातानी चल रही है। लेकिन यहाँ पर सही भी है, क्योंकि Yes Bank Ltd का मानना है क्योंकि 22 दिसंबर को इसकी सुनवाई होने वाली है और इस सुनवाई में यही फैसला लिया जाएगा the national company law tribunal के द्वारा कि जो 1000 करोड़ रुपए का जो राइट इशू है वो विदाउट शेयर होल्डर के परमिशन से आप कैसे जो है अप्रूव कर सकते हैं। ये होना भी चाहिए कि जब कोई कंपनी राइट इशू जारी करती है तो उसके जितने भी शेयर होल्डर होते हैं, जो सबसे बड़े उसके शेयर होल्डर होते हैं, उनसे अप्रूवल लेना पड़ता है। तो यहाँ पर Dish TV लिमिटेड ने विदाउट Yes Bank Limited के अप्रूवल से यहाँ जो है एक बहुत बड़ा फैसला लिया है, जिसको लेकर यहाँ पर Yes Bank Limited ने Dish TV लिमिटेड के खिलाफ जो है पहले थाने में कंप्लेन कराई थी, उसके बाद यहाँ पर NCLT का सहारा लेता हुआ दिख रहा है। और जो कोर्ट के जो प्रेसिडेंट हैं मिस्टर जस्टिस, जो मुख्य न्यायाधीश हैं सुचित्रा कनुप्रति, उन्होंने जो दो वीक का जो है गारंटी यहाँ दिया है, गारंटेड इशू किया है Yes Bank Limited को। और अगले महीने जो है सुनवाई हो सकती है, 22 दिसंबर को तारीख जो है मुकर्रर की गई है। और दो जजों की जो है कमेटी इस फैसले को लेगी कि विदाउट आप किसी के अप्रूवल के आप कैसे राइट इशू जारी कर सकते हैं। Dish TV ने यहाँ पर एक मिस्टेक किया है, विदाउट Yes Bank Limited के परमिशन के उन्होंने एक हज़ार करोड़ का राइट इशू जारी कर दिया है, जिसके चलते Yes Bank Limited और इसके बीच जो है काफ़ी मैटर जो है गंभीर बनता हुआ यहाँ पर नज़र आ रहा है। क्योंकि आप देखें तो Yes Yes Bank Limited Dish TV limited के शेयर होल्डिंग पैटर्न को आप देखें तो पच्चीस दशमलव तिरसठ परसेंट की हिस्सेदारी Dish TV पर Yes Bank Limited की है, यानी Yes Bank Limited जो है सबसे बड़ा निवेशक है यहाँ पर Dish TV में। और Yes Bank Limited के इस फैसले से इसकी जो Dish TV की जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की टीम थे उसको लेकर यहाँ पर Yes Bank Limited ने ईजीएम भी बुलाया था, यानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग को भी यहाँ पर बुलाया था। आपको याद होगा कि 28 मई को जब 1000 करोड़ रुपए का राइट्स इशू जो है जारी किया गया था, विदाउट Yes Bank Limited से पूछे और विदाउट इसके मैनेजमेंट से जो है डिस्कशन किए हुए, तो इसके एवज में Yes Bank Limited ने Dish TV की पूरी टीम को यहाँ पर जो है ईजीएम के लिए बुलाया था। लेकिन यहाँ पर Dish TV ने ईजीएम को जो है कैंसिल कर दिया और ईजीएम में किसी भी तरह की मीटिंग अटेंड करने से यहाँ पर मना कर दिया। तो कहीं ना कहीं आप देखें तो Dish TV के मैनेजमेंट में थोड़ी बहुत कमी है और Yes Bank Limited चाहता है कि Dish TV लिमिटेड के जो MD हैं और इसके जो टॉप मैनेजमेंट है उसको पूरी तरह से चेंज किया जाए। लेकिन अभी फ़िलहाल मैटर अटका हुआ है। पिछले तीन महीनों से जो है Yes Bank Limited में ये मैटर चल रहा है Yes Bank Limited और Dish TV के द्वारा। लेकिन सबसे बड़ी बात कि जो इसके शेयर होल्डर हैं, जिन्होंने इसके शेयर्स को खरीद के रखा है, वो काफ़ी सारा काफ़ी सारे जो है परेशान हैं, काफ़ी उदास बैठे हुए हैं। लेकिन आप एक बार डेटा के फिगर को चेक कीजिए कि डेटा क्या बोलता है, क्योंकि बेटा झूठ बोल सकता है लेकिन डेटा कभी झूठ नहीं बोलता है। रेवेन्यू की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो इम्प्रूवमेंट जो है देखने को मिल रहा है। पिछले चार क्वार्टर से आप इसके रेवेन्यू को कंपेयर करें, यानी इनकम की बात करें तो Yes Bank Limited में इनकम शानदार रहा है। और सितंबर 2021 का यानी क्वार्टर टू का रिजल्ट आप देखें तो चार हज़ार छः सौ इक्यावन करोड़ रुपए का जो है रेवेन्यू जनरेट हुआ है और रेवेन्यू के साथ साथ प्रॉफिट में भी सुधार देखने को मिल रहा है। जहां पिछले क्वार्टर में यानी क्वार्टर वन के रिजल्ट में Yes Bank Limited को 204 करोड़ का फ़ायदा हुआ था, वहीं इस बार देखें तो 223 करोड़ रुपए का जंप देखने को मिल रहा है नेट प्रॉफिट।
पिछले साल सितंबर क्वार्टर टू का रिजल्ट आप कंपेयर करें 2020 से 2021 में, तो पहले जहां पर 48 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट था, वो प्रॉफिट बढ़कर अब यहाँ पर 223 करोड़ का हो गया है। तो कहीं ना कहीं आप फंडामेंटल एनालिसिस करें तो yes bank limited में इम्प्रूवमेंट हो रहा है, लेकिन बड़ी मूव तभी आएगी जब इसमें इसके जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं और इसके जितने भी मसले हैं, जो विवादित मसले हैं, यदि उसमें कोई सोल्यूशन मिलता है तभी जो है इसमें आएगा, और इसमें जो है अभी आपको टाइम देना पड़ेगा। Yes Bank Limited अभी अपने सपोर्ट लेवल पर खड़ा हुआ है, बारह रुपये पचास पैसे इसका सबसे तगड़ा सपोर्ट लेवल का काम कर रहा है। यहाँ से हो सकता है कि yes bank limited move कर सकता है। यदि यहाँ से गिरावट होती है तो जो इसका नेक्स्ट सपोर्ट लेवल होगा वो होगा बारह रुपये का। तो ये दोनों लेवल जो है आप याद करके रख सकते हैं। बारह रुपये पचास पैसे इसका सबसे तगड़ा जो है सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है। और Yes Bank Limited में आज के ट्रेडिंग की बात करें तो बिल्कुल कोई मूवमेंट नहीं, बिल्कुल जो है जहाँ से ओपन हुआ वहीं पर जो है क्लोजिंग होती हुई दिखाई दे रही है Yes Bank Limited के स्टॉक्स में। बात करें डिलीवरी डेटा की तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर एनएसई पर छः करोड़ संतानवे लाख चौहत्तर हज़ार नौ सौ दस की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से तीन करोड़ इक्कीस लाख उनहत्तर हज़ार आठ सौ छब्बीस की क्वांटिटी में Yes Bank Limited में शेयर्स जो है उठाए गए हैं डिलीवरी में। तकरीबन 46.11% के करीब में यहाँ पर डिलीवरी उठाई गई है आज की डेट में Yes Bank Limited में। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। नए हैं, फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए और इतना सारा प्यार देने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। आपको रेगुलर वीडियो मिलती रहेगी। तब तक के लिए गुड नाइट, शुभ रात्रि।